दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लापते रहते हैं नए ने बिजनस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला के लिए तो नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हो हमारा चैनल जिसमें हम आपके लिए नए ने बिजनस आइडियाज लेके आते हैं तो आज का बिजनस आइडिया एक ऐसा बिजनस है जिसे आप अपने घर से भी शुरू करके असानी से काफी पैसा कमा सकते हो यह बिजनस एक लगूद दोग बिजनस है जिसमें आपको ना ज़्वेस्टमेंट चाहिए ना ज़्यादा सपेस चाहिए ना ही कोई आपको कोई experience चाहिए इसे आप असानी से जब मर्जी शुरू कर सकते हैं साल भर चलने वाला ये बिजनेस जिसके बारे में हम आपको आज बताने वाले हैं तो वीडियो एंड तक जरूर देखें और कोई भी पॉइंट बीच में से स्किप ना करें क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदमन होने वाली है तो दोस्तों ये जो बिजनेस हम आपके लिए लेके आए हैं ये आप ऐस अस्टार्टर बिजनेस इसे शुरू कर सकते हैं और ये स्मॉल बिजनेस में आता है तो ये business है notebook manufacturing business मतलब notebook, register, copy, किताब बनाने का business सबी तरह का इससे आप copy register बना सकते हैं तो चलिए बताते हैं कि इसमें raw material क्या use होता है और manufacturing कैसे होता है और profit margin क्या क्या होते है तो दोस्तों सबसे पहले इसमें आपको चाहिए होता है paper और इसका ओपर वाला title गता जिसमें आपका नाम और आपका branding वगारा लिखा होता है तो जैसा कि आप video में देख रहे हैं कि ये है paper के sample और ये है आपका title का sample तो इसमें आपको basic requirement ये दोनों चीजों का होता है आपका paper जितने मर्जी GSM का हो सकता है जैसे जैसे इसका quality बढ़ता जाता है वैसे वैसे इसका rate भी बढ़ता है नॉर्मली ये जो paper का quality है ये आपको 50 से 52 से 60 rupees के बीच मिल जाता है तो अगर इसका title का बात करते हैं जिसमें उपर आपका branding और नाम वगारा लिखा होता है तो ये title आपको तकरीबन जो छोटी copy का होता है वो 1.5 रुपे से लेके 2 रुपे तक का बढ़ता है और A4 notebook जो बड़ा register है उसका आपका तकरीबन 3 रुपे के आसपास बढ़ता है जैसे जैसे आपका ये बढ़ता जाता है size notebook का वैसे वैसे इसका rate भी बढ़ता है आपका quality के साब से भी इसका rate सारा vary करता है आप जैसे का भी इसका printing करवाना चाहते हैं वैसे का इसमें printing हो जाता है इसका paper का बात करें तो paper में जैसे आपका single line होता है double line होता है three nine होता है आपका math वाला line होता है वो सारे इसमें प्रिंटिंग हो जाते हैं अब जैसे का भी प्रिंटिंग चाहोगे आपको वैसे का मार्किट से अवेलिबल हो जाएगा और इसका raw material easily हर जगा अवेलिबल है ये नहीं कि ये आपको किसी particular city में मिलेगा या कहीं जगा सस्ता मिलेगा इसे आप हर जगा खरीज सकते हैं और ये वीडियो end तक जुरूर देखें क्योंकि हम इस वीडियो के end में आपको raw material और machinery के supplier का भी सारा contact देंगे कि आप किन से खरीज सकते हैं और किन से आपको सस्ते rate में मिलेगा तो चलिए अब देखते हैं इसके manufacturing process के बारे में कि notebook बनता कैसे है कैसे इसका production होता है क्या क्या चीज़े इसमें requirement होती है production के लिए और कैसे इसको accurately हम product बना सकते हैं तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक fully automatic model जिसमें आपका 3-in-1 machine है जिसमें stitching, folding और squaring होता है मतलब आपका notebook पे ले stitch होगा, stitching के बाद उसका back square folding होगा और end में उसका back square होगा back square होने के बाद आपका end में cutting process आएगा, cutting में जिसमें आपके notebook का finishing आएगा और end में आपका shrink wrapping होगा जिसमें आप notebook pack कर सकते हो और end में आपका product त्यार होगा तो चलिए देखते हैं कि कैसे manufacturing होती है, कुछ जैसा कि आप देख रहे हैं यह है हमारा fully automatic 3-in-1 notebook stitching, folding and squaring machine इसमें सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका program कैसे work करता है fully automatic touchscreen model है यह, इसमें आपने notebook का size, कितने कितने centimeter में मुझे pinch चाहिए, कितना मुझे fold चाहिए, कितनी speed चाहिए, edge squaring कितने में चाहिए मुझे, वो सारा आप setting कर सकते हो जैसे कि आप front screen में देख रहे हो, इसमें सारे features available हैं, आप इसमें setting अपने हिसाब से करके, accurately notebook को produce कर सकते हो इसमें आपको accurate काफी product रहते हैं, आपको कोई भी मदलब, आपको इसमें कोई भी accurate labor की जूरत नहीं है, normal आदमी कोई भी इसमें काम कर सकता है, और easily कर सकता है, बिना कुछ ज़्यादा सीके भी तो जैसे यह देख रहे हैं कि हम इसमें सारा program setting कर सकते हैं, और देखे कैसे भी program set हो रहा है, तो चली अब देखते हैं इसमें manufacturing कैसे होता है, हमने सबसे पहले notebook को एकठा इस table पे रख देना है, table पर रखने के बाद एक एक करके, हम notebook को आगे आगे दखेलते जाएंगे, यह notebook produce हो जाएगा, तो जैसे कि आप देख रहे हैं, जैसे हम आपका process start करते हैं, तो यह automatically notebooks को आगे लेके जाएगा, आगे ले जाने के बाद यह automatically जितने-जितने centimeter आपने डाले होगे, उतने-उतने centimeter पर ही आपका pinning होगा, pinning होने के बाद आपका automatically यह folding station में जाएगा, folding station के ब गलिए के अपका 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 आपका का पर, थाएगात संप यह जाएगा, यह करका दो दितने उतने conference. उतना-kaया दावे होगे देख यह जावे नितनेका इुमाश की लेकास, इसाफे होगे ह। झाल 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 तो जैसा कि आपने देखा कि यह था फुली आटोमाटिक मशीन जिसमें आपका नोट बुक सारा त्यार होके बाहर आता है और सिर्फ इसमें आपका एंड में कटिंग का प्रोसेस वह जाता है तो अभी जह जाते हैं कटिंग स्टेशन में कटिंग मशीन का वर्किंग देखते हैं कैसे वो कट करता है और कैसे कैसे उसमें आपका यह double notebook से single single notebook वा conversion होता है तो चलिए देखते हैं कि cutting machine कैसे work करता है तो आज यह जो cutting machine आप देख रहे हों यह semi automatic cutting machine है जो सारा button से काम करता है इसमें आपके safety sensors होते हैं हाथ आगे हो तो machine नहीं चलता जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में इसमें कठी notebook रखी हुई है इनको आप cutting करके accurately मतलब finishing ला सकते हो double double notebook होता है उनको इसमें cutting करके single में convert किया जाता है और final product तियार किया जाता है आप देख सकते हैं कैसे इसमें आपका cutting हो रहा है कैसे कैसे क्या क्या processes involved होते हैं और क्या क्या button दबाग कर आपका cutting का process complete होता है तो जैसे आपने देखा कि cutting करने के बाद कैसे इसका finishing बढ़िया आ जाता है notebook का और single single में कैसे convert होता है तो अभी इसका process आता है notebook को pack करने का packing का process होता है कि इसको lamination वाली wrapping करने का आप 55-66 notebook को एकठा इस shrink wrapping machine में रखके pack कर सकते हो इससे ये होता है कि notebook में कभी moisture नहीं आता आपका paper कभी खराब नहीं होता और long life तक machine जो आपकी notebook से हैं वो कहीं पड़े भी रहें तो कोई दिक्कत नहीं आता और इसमें sale भी easily हो जाती है notebook तो ज्यादा तर जो manufacturers है वो इस machine का use करके अपने notebook को wrap करके ही अपने stock में maintain करते हैं तो दोस्तों ये अपने वीडियो देखी है notebook manufacturing business के बारे में बहुत ही easy business है असानी से आप शुरू कर सकते हैं आप इसमें जिसना भी आपका investment है उसके हिसाब से शुरू कर सकते हैं manufacturer के पास छोटे से लेके बड़े तक सारी machines है अगर आपका budget कम है तो आप इसे कम budget में शुरू कर सकते हैं और अगर आपका budget जादा है तो आप fully automatic machines लेके जादा accuracy और high production के साथ इस business को शुरू कर सकते हैं और जादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो अगर आप इन machines और raw material को purchase करना चाहते हैं तो screen पे दिए गए numbers पे contact कर सकते हैं और इनसे machines purchase करके अपने business को असानी से शुरू कर सकते हैं बिजनेस शुरू करने की proper guidance इनके दोरा दी जाएगी और कैसे कैसे business करना है उसके लिए सारा availability भी ये provide करवाएंगे तो ये था आज का वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगा तो like और comment ज़रूर करें और हमारे channel को subscribe कर लें क्योंकि हम नए नए business ideas लेकर आते रहते हैं